हेलो फैंड्स वेल्कुम टू माई यूटूब चैनल और लाइन लर्निंग वैपसाइब जी के लूसे नहीं दिन दोस्ताप का स्वागत है पेज नमर 67 लॉड्ड एम हर्स्ट 1823 से 1828 स्वी में इसके समय में प्रधम आंगला बर्मा यूद्ट 1824 से 1826 इस्वी में लड़ा गय 1824 इस्वी में बैरिकापुर का सेंड विद्रो भी इसी समय में हुआ। लॉड्ड विल्यम बीटी 1828-1835 इस्वी 1830 इस्वी में यह मद्रासर गवर्नर था इसी के समय 806 इस्वी में माथे पर जातिय चिन ना लगाने तथा कानों में पल या बालिया ना पहने देने पर पै 1833 इस्वी में चार्टर एक्ट 12 बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस परकर भारत का पहला गवर्नर जनरल लॉड विल्यम बैंटिक हुआ। रजाराम महनराय के जहयोग से बैंटिक ने 3838 इस्वी में सती प्रता को समाप्त कर दिया। बैंटिक ने इस प्रता के खिलाप कानूं बनाकर 3838 इस्वी में 17 के 17 विद्वाओं के शती होने को अवेत खोशित कर दिया। दोट, अक्पर और मानाठा पेश्वाउघ होग ने भी सती पता पर जोग लगाने का प्रयास किया था बेंटिक ने कंडल स्लीमन की सहायता से 38.30 सिस्वी में धगी पता को समाप्त कर दिया 1915 सिस्वी मेंटिक ने कलकत्ता से कलकत्ता मेडिकल कॉलेजस के स्थाफना की इसी केस में मेकाले के अनुसंसा पर अंग्री जी को सिच्छा का मात्यम बनाया गया मेकाले द्वारा कानुन का वर्गी करण भी किया गया बैंटिंग में 1834 इस्वी में मैसूल था 1834 इस्वी में कुग्र एवमत केचर को हड़ लिया इसने भारतियों को उत्तरजाई पदों पर नियुत किया इसने सिच्छु बालिका की हत्या पर भी पदिवन लगा दिया चार्ल्स मेटकाफ 1836 इसने अपने एक वर्ष के कारकाल में प्रेस पर नेंतर से हटाया इसलिए इसे भारतियों प्रेस का मुक्टी दाधा भी खाचाता है लॉर्ड ऑक्लेंड 1836 इसके समय में सबसे महत्यों करता है प्रथम आंगल अफगान जीट 1829 में इसके इसने तलकता से दिल्ली तर ग्रांड ट्रंक प्रोड का मरबत करवाया लॉर्ड एलन बोरो 1842 से 1844 में प्रथम आंगल अफवान जीटा समाप्त हुआ सिंद्ध को अगस्ट 1834 में पूर्ण रूप से बिटिस समराज में मिला लिया गया दास प्रथा का उन्द मूलन इसी के समय हुआ जोंके 1834 में एक्ट फिप्थ के द्वारा लॉर्ड हांटिंग 1848 में इसके काल ही कि सबसे मैतूर गटनाती प्रथम आंगल सिंद्ध इसमें अंग्रेजी विजय हुए इसने नर्वली प्रथा पर भी पतिबन लगाया लॉर्ड दल होजी 1848 जपनेश्वी दिद्धी अंगल सिंद्ध तधा पंचाब के प्रिटिस साशन में विले 844 जवी इन्जगत प्रशित सिंद्ध राजिक का प्रशित हीरा कोहिनू मालाने विक्टूरिया को भेज दिया गया था दिद्धी अंगल वर्मा युद्ध और सन 1852 में लुवर वर्मा एवं पीगू की अंग्रेजी राजी रूप में मिला लिया गया डल होजी ने सिक्कम पर दो अंग्रेज डॉक्टरों के साथ दुर्वार का रूप लगाकर सन 1852 में उस पर अधिकार कर लिया 1852 में एक इनाम कमिशन के स्थापना की गई इसका उतियस भूमिकर रहित जाहगीरों का पता लगाना करके उन्हें चीनना था दल होजी का साशनकाल उनके वेप्तिगर सिद्धान डॉक्टर ओप लेप्स के काना अधिक याद किया दता है इस नीति के तहत अंग्रेजी समराज में विले किये गए राज थे सरपतम सतारा 1828 में जैदपुर मुंदेलकंड और संबलपूर 1844 में उधेफूर मत्यबदेश 1822 में जैदपूर 1833 में नागपूर 1856 में अवद को कुशाशन का हरोप लगाकर अंग्रेजी राज में मिला लिया गया इस समय अवद का नवाब वाजिद अजी शाह था 1856 में इसने तोख खानने के मुख्याले को कलकत्ता से मेरिट में स्थाजित किया और सेना का मुख्याले सिमला में इस्तापित किया सिच्चा सम्मंदी सुधारों में डल होजी ने सन 1856 के पुड डिस्पैच को लागो गिया इसके नुसार जिलों में एंग्लो वनक्यूलर स्कूल प्रमुक नागरों में सरकारी कॉलेज तथा 1856 में तीनों प्रिसिदेंशियों में कलकत्ता मद्रा सेमा मुंबाई को एक एक सुधा प्रेल 1853 इसवी में बंबाई से ठाणे के बीच में 34 किलो मीटर प्रथम रेल चलाई गई है जोस्तों डल होजी को भारत में रेल्वे का चल्णक मना जाता है इसी के समय भारत में पहली बार 16 अप्रेल 1853 इसवी में बंबाई के धाणए के बीच बंबई से धाणए के बीच 34 किलो मीट्र प्रथम रेल चलाई गए सन 1854 इसवी में नया पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित हुआ और भारत में पहली बार डार्ट टिकट का प्रशन प्रारम हुआ इसके पतक के रूप में बारत में पहली बार सारजिक निर्मार व्यभाग की स्ठापना के गे मैं सन 1854 में सन 17 व्यवाग के रूप में लोकसेवा विभाग की स्थापना की इस इसी के समय 1800 इसी में कलकत्ता एब्वन आगरा का पीच पहली बार पिश्ली से संचारी तार सेवा शुरू हुई इसने सिमला को ग्रीस में कालीर राजधनी बनाया इसी के समें भारती नागरिक सेवह हय तो पहली बार पतियोगतियों प्राउच्छा सुरू ग रूह जिया नर्बली प्रथा को रोगने का भी प्रयास किया। लॉर्ड कर्णिंग 1856-22 स्वी। यह भारत में कंपनी गवर्णा नियोक्त अंतिम गवर्नर जनरल तदा बिटिस सम्राट के आधी नियोक्त बहरत का प्रथां बायरास बाय सराय था। इसके समय सबसे महतुकुल घटना थी सन 1857 में की अध्यासिक विद्रो इसी विद्रो के बाद प्रशास्नियों सुधारों के अंत्रयकर भारत का साशन कंपनी के हाथों से सीधे बिट्री सरकार के नेदर में ले लिया गया। क्रेनिंग के समय इंडियन हाई कोट एक्ट पारिद हुआ जिसके द्वारा बंबई कलकता तथा मदरास में एक एक उच नियाले की स्थापना की गई। क्रेनिंग के समय ही सन 1856 में विद्वा पुनर्विवा अधिनियम पारिद हुआ। मेकाले द्वारा प्रारूपित दंड साहिता को 1858 में कानुन बना दिया गया। और सन 1869 में अपराद विधान साहिता लागू की गई। व्यप्रिकत सिद्धान या डॉक्टर आप लैप्स यानि राज्य विलाई की नीति को समाप्त कर दिया गया। 1861 में इंडियन कॉंसेल एक्ट पारित हुआ तदा पॉर्टफोलियो प्रपाराणली लागू की गई। लॉड एलगिन 1865 से 1863 इसने बहाभी अंदोदुन को दमन किया। 1863 में धर्म साला एनि बैक इंड मैस्रपदेश में इसकी बिद्धी हुई। लॉड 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 इस 1864 इसवी से 1869 इसवी में भुटान ने बिट्रिस समराज पर आक्रमन किया। अफगानिस्तान के संबद में इसने हस्ताचेप की नीति अपनाई। जिसे सांधार नेस्क्रेता की नाम से जना जाता है। इसी के समय उडिशा में 1866 इसवी में तताबुंदेल खड़ एवं। राजबुताना में 1869 इसवी में पीशन अकाल पड़ा। इसने चेंबल हैंरी के निद्वत में एक अकाल आयोक का गठन किया। सन 1865 इसवी में इसके दोरा भारत एवं। यूरोप के बीच प्रथम समंदरी टेली क्राफ सेवा शुरू की गए। लॉर्ड मेयो 1869 इसवी लॉर्ड मेयो ने अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना कीई गी। इसने सन 1867 में एक क्रिशी ववाग की स्थापना की गी। एक अफगान ने सन अठासु भाता इसी में चाकू माल कर इसकी हत्या कर दी। लॉड नार्थ प्रुक अठासु भाता से चेतर इसी इसके समय में बंगाल में भयानक अकाल पड़ा। इसने बड़ोधा के मलहार गाउं गाय कावाण को ब्रष्टाचार के आरोप में पद्युचित कर मदाज भेज दिया। लॉड नार्थ प्रक्त ने कोश्टन की कि मेरा उद्देश करो को हटाना तता अनवायनसिक वैदनिक कारवाईयों को बंद करना है। पंजाब का प्रष्ट कू का आंदोजन भी इसी के समय हुआ। इसी के समय स्वेश नहर खोले जाने किसे भारत एम ब्रिटेन के बीच वैपार में ब्रिद्दी होई। लॉर्ड लिटन 1866 से 80 स्वी यह एक प्रसित उपन्यासकार निवंद लेकर के एवं साहितकार था। साहित अकास में इसे आपेश अवविन मेरिडेट के नाम से जाना जाता है। इसके समय में बंबई, मद्राज, हैद्राबाद, पंचाब, मद्ध, भरत, आदी में महानग अकाल पड़ा। लिटन ने रिचर्ड स्थेजी की अधिशिता में एक अकाल आयोग की स्थापना की। एक जिन्वरी अठासो साथत्तर इस्वी में प्रिटेन की महारानी विक्टियोरिया को कैंसर एहिंद की उपादी से समन्द करने के लिए दिल्ली दर्बार को आयोजन किया गया। मार्च 1873 इस्वी में रिचर्ड इस्वी में भारती समाचारपत अधिन्यम् वान्यूकलर एक्स आक्ट पारितकर भारती समाचारपत्रों पर कटूर पतिबंद लगा दिये। विशेशकर राश्टी वाज समाचारपत्र एवंसों विकाफ प्रकास को पतिबंद करने के लिए नोट पायनार अग्वाले वार्यूगलर प्रेस एक्ट गठासुरत्र का समर्थिन किया इसी की समय से नठासुरत्र इस्वीको भारती सस्त्र अधिनियम पारित हुआ जिसके तहट सस्त्र रखने एवं वैपार करने के लिए लाइसस को अनिवारित बना दिया गया इसने सिविल सेवा परिछाओं में प्रवेश किया रिक्तम आयूसीमा 21 वर्स से गठा कर 19 वर्स कर दी लिटे ने अलिकड़ में एक मुस्लिमों एंगलों प्राच महापिद्ध जाले की स्थापने की लॉड रिपन 1884 स्वी रिपन ने सर्पतम समचार पत्रों को सतंद्रतास को बहाल करते वे सब्सक्राइब 1882 इसमें वॉनिकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया इसने सिविल सेवो में प्रवेश की आयू को 19 वर्स से बढ़ाकर 21 वर्स कर दिया इसने स्थानिय स्वाशेस्व की सुर्वास्त की इसके समय में ही भारत ने 1881 इस्वि में सरपतम नेमित जन्गर्णा करवाई गई तब से लेकर अब तब प्रदेश में दस स्वार्स के अंतराल पर जन्गर्णा की जाती है नूट बारत में पहली जन्गर्णा सन 1872 इस्वि में हुई रिपन के द्वारा ही 1881 इस्वि में पतंकार खाना अधिनियम लाया गया रिपन के समय सैचिक सुधारों के अंतरकत विलियम हंटर की अतिचता में एकायोग कटित किया गया इसके समय में यूरोपियों के विरुद भारतिये निया अधीशों द्वारा वकदमे की के लिए विद्रों को स्वेथ विद्रों के नाम से जना जाता है फ्लूरेंस नाई टिंगिटल ने रिपन को हारत के उदारक की संग्या दी लौड डर्फिन 1884-88 इसके समय त्रिदी आंगल वर्मा यूत्म 1885-88 इसके हुआ और वर्मा के अंतिम रूप में अंग्रेजी रा क्तथा पंजाब 10C Act पारit हुआ इसके समय की सबसे मैतमुर्टपूर्टणा थी 18 दिसंबर 1883 में को मॉंबई AO हाम्यु का निर्टर्ट मे भारति राष्ठी कॉंउंग्रेस की स्थापना हाथाई दिसंबर 1854 में पॉमबे में AO के निर्टर्ट में लॉर्ड लेंस्टाउन 1888-94 भारत और अफगानिस्तान के मद्य सीमा रेखा डूरेंड रेखा का निधान इसी के समय हुआ 1891 इसी में दूसरा कार खाना अधिनियम लाया गया जिसमें इसरियों को 11 घंटे प्रति दिन से अधिक काम करने पर पतिबन लगाया गया साथ ही सब्ता में एक दिन की चूटी की वरस्ता की गई लॉर्ड अलगन दिदिय 1894-99 भारत को तलवार के बल पर विचित किया गया और तलवार के बल पर ही इसकी रच्छा की जाएगी या कथन लॉर्ड अलगन दिदिय का है अठाज़ पचानवे से अठाज़ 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 इसवी के मत अकरपदेश बिहार पंजाब एममत पदेश में भैंकर आकाल पड़ा लॉर्ड करजन अठाज़ नियानवे से जीर पांच इसवी करजन इसां 1901 इसवी में सर कॉलिन स्कॉट मॉन क्रीफ की अधिज़ आधिज़्ता में एक सिचाई आयोग 1902 में सर Redditogen टो पогодिज़र की अधिज़ा में एक बिल्स आयोग IV interven somehow टाइम्स रैले की अधिज़ दान überhaupt की इसवी निसवास चाव में भारती विच्विज़ाले अधिनियमा पास पास किया गया इसने सर एंट्तिनी मैक डॉनल की अधिजता में एक अकाल आयोग का गठन किया गया इसने सैन अधिकारों के प्रसेशन के लिए क्वेटा में एक कॉलेज की स्थापना की प्रचिन निस्मारत परिच्छन अधिनियम 94 करजन ने भारत में पहलाइब आतिहासिक इमारतों की सुरच्छे अवं मरमत को ध्यान दिया इस कारे के लिए करजन ने भारती पॉरात्त विभाग की स्थापना कि इसी के कारिकाल के दौरां कलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल हौल का निमार की वियेक बाहरत में विरोधी में आगा खा, एवबम सलीम उल्ला खा, के द्वारा डाका में 1906 एस्वी में मुस्लिम ली की स्थापना की गई, 1907 एस्वी के कॉंग्रेस के सूरत अधिर्वेशन में कॉंग्रेस का विपाजन हो गया, इसके साशन काल में 1907 एस्वी में हॉंगल एवबम रूशी पतिनिती मंडिलों के बीच बैटक हुई, मुस्लमानों के लिए अलग निरवाचन व्यवस्थाप, मेंटो, मानलो, सुधार अधिनियम, 1909 एस्वी के द्वारा किया गया, लॉर्ड होडिन दिती, 1915, इसके समय में ब्रटियन की राचा चॉर्च पंचम भारत आये, और 12 दिसम्मा 1911 में एस्वी में दिल्ली में एक भाफ तरबारकार आयोजन हुआ, यहाँ पर बंगाल वजन को रद करने की गोष्णा की गई, एवं भारत की राजानी काकता से दिल्ली इस्थांजित करने की गोष्णा की गई, 1912 एसी में दिल्ली भारत की राजानी बनी, 13 दिसम्मा 1912 को लॉर्ड होडिन पर दिल्ली में बम फिका गया, इसी के समय 28 एसी को प्रतम विश्विद प्रानम हुआ, इसी के साशन काल में फिलो जासा, महता ने बॉम्बे क्रोनिकल एवं कड़े संकर विधारती ने प्रताप का प्रकाशन किया, 1916 एसी में लॉर्ड होडिन ने बनाया सिंदू पिश्विद आले के कुल्पती नुक्त किया गया, लॉर्ड जेम्स फोर्ड, 1916 से एक किस, कॉंग्रेस के लगनों अधिवेशन, 1916 में कॉंग्रेस का एक एकरन हुआ, है वो मुस्लिम लिग के साथ समझाता हुआ, 1916 में पूना में महिला विश्विद आले की स्थापना हुई, इसके काल में और 1917 एस्वी में सिक्षा पर सिरेंडर आयोग का गठन किया गया, 1916 में रॉलिट एक्ट पारित हुआ, इसी के काल में 13 अपरैल 1916 में जैलिया वला बाब अमरसर हत्यकाण हुआ, खिलाफत आंदोलन, अवंगांदी जी का असयोग अंदोलन इसी के समय प्रार्ण हुआ, तरती अपकान जुद इसी के समय हुआ, लॉर्ट रीडिंग 1926 पांच परवरी 1922 इस्वी को गटी चौरी चौरी कांड उत्तपरेश के गुरगपुर जीले में के बाद महात्मा गांदी ने अपने आसायो का अंतुलन अपस ले लिया 1923 इस्वी में चिदरंजन दास अबमोती लाल नहरू ने इलावाद में कॉंग्रेस के अंतरगत स्वराच पालिटी की स्थापना की 1923 के चौनाओं में इस दल को मत ब्रांद अबंगाल में पून पहमत मिला इसके काल में ही प्रिंस ओफ वेल्फ के ने नॉमबर 1921 में भारत की यात्रा की इसी दिन पूरे भारत में हरताल का आयोजन किया गया 1921 सिसी में मुपाला विद्रो हुआ 1925 सिसी में विश्व भारती विश्वदाले ने कार करना प्रारम किया 1921 सिसी में M.N. रायत्वारा वारती थम्रिस्ट पार्टी का कठन किया है 1925 सिसी में प्रसिद आरे समाजी राष्टिय वादी नेता सौमी स्रद्धानंद की हत्या कर दी गई लॉट एराविन 1926 से 31 इस्वी तीन फ़र्वरी 1928 सिसी में साइमन कमिशन बंबई पहुंचा 12 मार्च 1930 इस्वी में गांगी ची के द्वारा सविने अवग्या अधुने प्रारम किया गया प्राइब भारती चरम पंथियों दॉल्र दिलिज के असले ली हॉल में 1929 इसी किसमें लाहर जेल में चतिन दाज तिया चुलिंडे तिरज रही 1929 को भूब अधाल सुलू की और भूब अधाल के 63 दिन तियास नमबर 1929 को उसके मित्य हो गई पूब अधाल के करां भारती अवांग्री जों के दोनों के बीच वैवार में किया जाने वाला बेद भाहुत था 1929 में कॉंग्रेस के लाहर अधिवेशन में पूं स्वराज की कालच ने धाड़ किया गया और चपीच जमरी 1930 को सवर्णुदा दिवज में आनी की कुष्णा की गई 1932 में लंदन के परतम गोल मेच सम्मेलियन हुआ इस सम्मेलियन में कॉंग्रेस में ने भाग नहीं लिया 5 मार्च 1934 को गांधी एरविन समझातों पर हस्ता चरक किया गया और साथ ही सब ने अवग्यान दोर्ण को भी इस्तक्रित किया गया नोर्ल पपैल्एंटों 1934 सिस्वी इसके समय में लंदन में साथ सम्म मार्च 1937 का योजन उटाइव इस सम्मेलियन में कॉंग्रेस के प्रतिदीत महा अगानी ने किया और दूसरे बहांग ने मार Ctrl 3 जिन्वरी 1932 75ligen तुबारे ख़ MBいた कि दुभा 2 बार्रण किया सुला अगस 1932 को रेमजे मेक टाइंग लाइट ने विवादा इसपे संप्राज़क प्रंचाट की कोश्णा की इसके नुसार दलितों को हिंदों से अलग मानकर उन्हें अलग पतिनिजर देने को कहा गया और दलित वर्गों के लिए अलग निट्वाचर मंडल का प्रवादन किया गया इससे गांधी से बहुत दुखी हो गया और उन्हें इसे हटाने के लिए आमरन उपवास आरम कर दिया अंत में एक समझावता हुआ जिसा पूना समझावता कहता है किया गया और जिसमें दलित 24 दिजंबर 1932 इस्वी तक लंदन में तृतिय गूल में सम्मेलन का आयोजन हुआ कॉंग्रेस ने भी इसमें भाग नहीं लिया बिहार में 1934 इस्वी में भेंकर बुखंप आया बाया सरकाय अतिनियम 1935 में पास किया गया लॉड वेलिंटन ने कॉंग्रेस के बंबई अधि अधिवेशन किया देदा पर सर सत्यंद प्रिशन सिन्ना ने की थी लॉड लिन युडूगी ने 1936-1936-1943 इस्वी लॉड लिन इसके समय में पहली बार चुना कर आया गया कॉंग्रेस ने 11 में से 7 प्रांटर में अपनी सरकार बिनाई एक सितंबर 1949 इस्वी को दिती विश्व आरंग हुआ प्रेटी सरकार ने बिना भारतियों से पूचिय भारत को भी युद्य में जहौंग दिया कॉंग्रेस ने इसके विरूद करते वे नारा दिया ना कोई भाई ना कोई पाई और इसने अपने सांसित प्रासान प्रांतों में से सभी बंतिर मंडलों को त्यार प्रांटर दे दिया आठ अगस प्रस्ताव अंग्रेजियों के जोरा लाया गया और 1922 एस्वी में क्रिप्स मिशन भारत आया नौ अगस 1925 एस्वी में कॉंग्रेस ने भारत छोड़ अंदर्वन प्रारंग किया 1923 एस्वी में बंगार में एक भाहने अकाल पड़ा लॉड बेबल 1924 एस्वी से 47 एस्वी सिम्प्ला समझाता हूँ 1945 एस्वी में हुआ कैबिनेट मिशन 1926 एस्वी में भारत आया इस मिशन के सदस्ते स्टेट फूर्ट क्रिप्स पैथिक लॉर्स एब एबी अलेकजंडर बीस फ़र्वी में पिजाय मंत्री लॉड कल्टिमेंट एट्ली इने लेबल पार्टी ने हाउस आफ कॉमन्स किया गोश्चना की कि जून 1928 एस्वी में एक प्रभर सकता भारतियों को हाथ में देंगे लॉड मॉंटेन माउड बिटेन मार्च 1947 से जून 1928 इस्वी चार जुलाई 1947 को प्रिटिस सांसक में इटली द्वारा भारतिय सर्थनता विधेक प्रस्तुत किया गया जिसे 18 जुलाई को सिकृति मिली विधेक के नुसरा भारत और पाकिस्तान को दो सर्थनत राष्टों को को खोश्णा की गई पंदर अगर सुन 1927 को भारत सर्थनत हुआ सुधन भारत का प्रतम गवर्नर लॉर्ड माउंट पिटेन हुआ नोड सुधन भारत के प्रतम अंतिम भारती गवर्नर चक्रवती राज गोपाला चार हुए